गीता में अर्जुन को स्वयं भगवान कह रहे हैं कि उस परमेश्वर की शरण में जा, उसके लिए उन संतों के पास जा जो तत्वदर्शी हो। इसी प्रकार हजरत मोहम्मद को उनका अल्लाह कह रहा है कि कोई और पूर्ण परमात्मा है, उसको पाने के लिए उन तत्वदर्शी संत की तलाश कर। वो प्रभु कौन है, ये जानने के लिए कृपया अवश्य सुनिए Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के अमृत वचन।
अब परमात्मा ने आधा दूध पी लिया, आधा छोड़ दिया और कहा ले भाई बच्चों ले लो ये प्रसाद, तुम भी बांट लो। वो बड़े बड़े जो पाली थे वो कहने लगे हम ना पीवा जादू जंत्र का, पाप का दूध कुंवारी गाय का काट दिया, निकाल दिया, और तू ना जाने के जादूगर, और तेने झूठा कर दिया, पता नहीं तू किस जात का है, हम ना पीवा तेरा झूठा दूध। वो तो उठ के चले गए, घबरा भी गए कि ये तो जादूगर सा दिखा है। वो तो दूर चले गए और रह गए अकेली प्यारी आत्मा उनकी, गरीबदास साहिब जी। तब उनके परमात्मा और उस प्यारी आत्मा की काफी गोष्ठी हुई। तब गरीबदास जी ने कहा भगवान सचमुच ब्रह्मा विष्णु महेश इन देवताओं से ऊपर भी कोई भगवान है? कहा कोई ऐसा स्थान भी है जहां कभी जन्मते मरते नहीं, जैसा आपने बताया, कृपा मुझे एक बार वो दिखा दो। दाता ने तो दिखाना ही था, उसको गवाह बनाना था। उस आत्मा को लेकर के ऊपर गए, ब्रह्मा विष्णु महेश जी की राजधानियां दिखाई, ऊपर लोक दिखाए, उन लोगों में स्वर्ग दिखाया, स्वर्ग में रहने वाले व्यक्तियों से बात कराई, तू कितने दिन रहेगा स्वर्ग में? वो कहते हैं जी मेरा तो टाइम आ लिया, मेरी तो पूंजी खत्म हो ली। परमात्मा ने पूछा कहाँ जाओगे? अक पता नहीं कहाँ जाएंगे। उसका इस स्वर्ग के अंदर एक और समस्या है, 3 वर्ष पहले उनको पता लग जाता है तुम्हारी इतना समय स्वर्ग का रह गया, फिर कहाँ जाएंगे? नरक में भी जाना पड़ सकता है, गधे भी बनना पड़ सकता है। अब 3 वर्ष पहले तो उनका खाना पीना छूट लेता है उस स्वर्ग के अंदर।
फिर दिखाया परमात्मा ने ऊपर ब्रह्मलोक में, ब्रह्मलोक दिखाया, वहां नकली वो बना रखे इस काल ने, नकली सतलोक, नकली अलखलोक, अगमलोक, अकयलोक नकली बना रखे इस ब्रह्मलोक के अंदर। फिर धर्मराज के न्यायाधीश के लोक में गए। जब धर्मराज के पास परमात्मा पहुंचे और साथ में वो गरीबदास साहिब वाली आत्मा, तो जो ही धर्मराज के दरबार में परमेश्वर ने प्रवेश किया न्यायाधीश के इस 21 ब्रह्मांड के न्यायाधीश के लोक में, तो न्यायाधीश खड़ा हो गया वो और अपना आसन छोड़ दिया और कहा आओ बैठो भगवान। और परमात्मा वहां बैठे नहीं, जैसे एक ऊंच अधिकारी अपने छोटे अधिकारी पर, कर्मचारी पर जाकर उसको आदेश देता है और वो अपनी कुर्सी त्याग कर खड़ा हो जाता है और सलूट मारता है, जी सर, जी सर, जो एक शिष्टाचार होता है। ऐसे धर्मराज खड़ा होकर करबद्ध होकर और जो भी मालिक का आदेश दे रहे थे सिरोधार्य कर रहा था। अब ये प्रसंग अलग है, यहाँ इसको चैप्टर को आगे नहीं बढ़ाएंगे। तो फिर सतलोक में लेकर गए। सतलोक में क्या देखा आदरणीय गरीबदास साहब जी ने कि वहां एक बहुत बड़ा गुम्बज है, बहुत बड़ा एक स्तूप है, उसके बीच में ऊंचे सिंहासन पर परमात्मा विराजमान है और सिर पे मुकुट है, सफेद आसन है, सफेद सिंहासन है, सफेद ही परमात्मा का रूप है, शरीर है, रंग है और सफेद ही सारा लोक है। अब नीचे से जिंदा महात्मा के रूप में जो परमात्मा जा रहे थे, कबीर जी गए थे सतलोक में, वहां अपने ही दूसरे रूप तेजो में रूप के ऊपर चंवर करने लगे, वहां से उठाकर, जैसे एक सेवक अपने गुरुदेव पर किया करता है। अब गरीबदास जी ने सोचा कि ये बाबा जी तो यहाँ का कोई नौकर नाकर होगा, सेवक, और भगवान तो यूं है जो तख्त पर बैठा। अब थोड़ी सी देर में क्या हुआ कि जो तख्त पर विराज, सिंहासन पर विराजमान थे भगवान, वो तेजो में शरीर वाले तो खड़े हुए, और जिंदा महात्मा के रूप में जो नीचे से गए थे भगवान, वो उस ओवरऑल कंट्रोलर के सिंहासन पर विराजमान हो गए। और वो तेजो में शरीर वाला भगवान चवर उठाकर उस जिंदा वाले रूप पर चंवर करे, नौकर की तरह, सेवक की तरह।
अब गरीबदास जी ने सोचा भाई बाबा जी पे भगवान सेवा करे इसकी। इतने में क्या हुआ कि तेजो में शरीर जो था वो उस जिंदा वाले महात्मा के वाले शरीर में समा गया, एक हो गए दोनों। अकेले कबीर देव जी वो बाबा जी रूप में थे, जिंदा महात्मा के रूप में वो विराजमान है ओवरऑल कंट्रोलर के सिंहासन पर, यानी कुल के मालिक रूप में। और चंवर अपने आप हो रहा है, अपने आप ऐसे चल रहा है। तब परमात्मा ने कहा कि गरीबदास यहां थे तुम पहले, देखो ये तुम्हारे मकान खाली पड़े हैं, पूरे बड़े लंबे चौड़े फ्लैट के फ्लैट, अर्जा फंसे वहां काल के लोक में सारी डिटेल बताई, सृष्टि रचना सुनाई। तब गरीबदास साहिब ने कहा भगवान मुझे यहीं रख लो भगवान, वो तो गंदा लोक है, हे भगवान कैसे जाऊं अब उस लोक में, इस लोक को देखकर वहां कैसे जाऊं भगवान, वो तो ऐसे रह रहे हैं जैसे कीड़े मकोड़े हुआ करते हैं, यहाँ स्वर्ग तक के प्राणी भी महादुखी भगवान, मुझे यहीं रख लो मेरे मालिक। परमात्मा ने कहा कबीर जी ने कि नहीं बेटा, तुम यहां से जब गए भक्ति से परिपूर्ण थे और वहां जाकर तुम्हारी बैटरी डाउन होगी सारिया की, ये तो मैं अपनी शक्ति से तुझे यहां लाया हूं, अब तुम वापस जाओ, आपके भाई बहन काल के जाल में फंसे हुए हैं, उनको ये ज्ञान समझाओ जो तूने आंखों देखा है, या सच्ची साच बताओ, और बेटा मैं तेरे साथ रहूंगा और तुझे सतनाम दूंगा। वो सतनाम की भक्ति सुमन करने से तुम्हारे अंदर शीघ्र ही वो भक्ति संचित हो जाएगी जो तुम, तुम्हें यहां लेकर आएगी। वो भक्ति की कमाई तुम्हारे अंदर संचित हो जाएगी, इतनी संचित हो जाएगी जैसे फिर गरीबदास साहब ने परमात्मा से प्राप्त ज्ञान को फिर कैसे बोला है कि सतनाम पालड़ रंग होरी हो, चौदह लोक चढ़ावे राम रंग होरी हो, तीन लोक पासंग धर रंग होरी हो, तो ना तुले तुलाया राम रंग होरी हो। आदरणीय गरीबदास साहिब जी की वाणी में एक होरी नाम का अंग है। होरी माने होली, होली मीन खुशी मनाते हैं लोग। तो गरीबदास साहिब जी कहते हैं कि यह नकली होली हमने अच्छी ना लगती, हम तो वो राम नाम की होली खेलेंगे भाई, जिसकी, जिसको हम रोज खेला करेंगे, एक दिन खेल कर हम संतुष्ट नहीं होते। तो क्या बताते हैं कि इस सतनाम के श्वास, उस श्वास के द्वारा जो आपको दिया जाता दो अक्षर का मंत्र, जिसमें एक ओम है, एक तत्गुप्त है, जिसको सतनाम प्राप्त है उसको ज्ञान है।
इसके एक श्वास उश्वास का सिमरण आपको बताया जाता है विधि, जब नाम दिया जाता है तो एक श्वास का सिमरण आपकी वो कमाई डिपॉजिट होगी आपके गुड अकाउंट में, और वो इतनी वैल्यूएबल है, वो इतनी कीमती है कि यहाँ के एक चौदह लोक, जैसे सात नीचे के पताल और ऊपर ये शिव लोक, विष्णु लोक, ब्रह्मा का लोक, धर्मराज का लोक, दुर्गा का लोक, ब्रह्म का लोक, और ये जो दूसरे हैं गोलोक वगैरह, इन चौदह लोकों को दूसरे पलड़े में रख दे और एक पलड़े में रख दे एक श्वास उस श्वास के सतनाम की कमाई, वो वैल्यू कीमत। और तीन लोक पासंग धरे, कौन से? पृथ्वी लोक, स्वर्ग, एक कॉमन स्वर्ग लोक है, स्वर्ग जो इंद्र का, इंद्र वहां का शासक होता है, वो स्वर्ग लोक, ये पृथ्वी लोक और नीचे का पाताल लोक। कहते इन तीन लोकों को, इन ये तो इस सौदे में है ही नहीं। जैसे पहले एक देसी से एक सिंपल से तराजू होया करते थे, तखड़ी, एक डंडी बांध के उसके बीच में एक रस्सी बांध लेते, दोनों किनारों पर पलड़े लटका दिया करते थे। और कोई सौदा लेने के लिए व्यापारी आता था हमारे घरों पर, क्योंकि दास का जन्म एक जाट किसान परिवार में हुआ, तो बनिए लोग आते थे गेहूं, कणक, जैसे बाजरा, ज्वार, चने, गुड़, शक्कर आदि लेने के लिए। तो हमारे पिताजी कहते थे, भाई लाला जी पहले तेरी ताखड़ी चेक करा, इसमें कोई एरर तो नहीं है, इसमें पासिंग तो नहीं है। तो वो देख दिखाता था, यदि उसमें कोई डिफेक्ट होता तो उसी जो कणक जैसे चने तोलने हैं तो चनों की एक मुट्ठी भर के उसको बैलेंस करने के लिए एक पलड़े में जिसमें डिफेक्ट होता था उसमें डाल दिए जाते थे इतने चने, वो सेट हो जाता था, एररलेस हो जाती थी। फिर जिस साइड में वो चने रखे थोड़े से, उस साइड में बट्टे रख दिए जाते थे, दूसरी तरफ से फिर पलड़े से वो सौदा तोला जाता था। यानी जो पासिंग रूप में वो चने इतने रखे वो तो सौदे में नहीं है, वो तो वैसे एक्स्ट्रा रखे हैं, उनका कोई अकाउंट नहीं। तो कहने का भाव ये है कि एक सतनाम के सिमरण की कीमत विधिवत मर्यादा में रहते हुए पूरे संत से प्राप्त करके कितनी कीमत हो जाती है।
सतनाम पालड़े रंग होरी हो, चौदह लोक चढ़ावे राम रंग होरी हो, तीन लोक पासंग धरे रंग होरी हो, तो ना तुले तुलाया राम रंग होरी हो। ओए होए। अब परमात्मा बताते हैं कि ऐसा मंत्र है ये गजब का, एक सतनाम का सिमरन इतनी कीमत आपको देगा, और बाकी वो पांचों नाम काल के, तीन वो दूसरे सतपुरुष अकाल मूर्त शब्द स्वरूपी राम, ये तो कति एक अन्य के भी मंत्र नहीं है, ये मोक्षदायक नहीं है, ये तो भगवान की महिमा है इसके अंदर। और ये पांचों नाम काल के ओंकार अहंकार ज्योत निरंजन है तेरा गजब है, और सोहम और सतनाम। अपने आत्मा जो हम प्रसंग पर आते हैं, जो आज का प्रसंग है, ये बहुत विस्तार से समझाना पड़ेगा कभी। अब क्या बताया आदरणीय गरीबदास साहिब जी को पूज्य परम पूज्य कबीर परमेश्वर जी ने कि बेटा ऐसा मंत्र दे दूंगा, नेक नीति से भक्ति करना, मर्यादा में रहना, हमारी शरण में रहना, और थोड़े ही दिनों में आपका बहुत ज्यादा कीमत बन जाएगी। लेकिन एक ध्यान रखना, इस सतनाम को किसी को बताना नहीं। यदि ये काल के दूतों के हाथ लग गया तो बिचली पीढ़ी में जो हमने वायदा कर रखा है कलयुग में, काल से के सब जीवों को अपना सच्चा नाम सतनाम देकर पार करूंगा, इन काल के पंथियों का हाथ लग गया तो ये नकली पंथ इसी नाम को देते पाओगे, फिर हम भिन्नता नहीं कर पाओगे। आप स्वयं जाप करना और अपनी वाणी में लिख देना। अब गरीबदास जी उधर से क्या देखा कि कुछ देर के बाद उन पालियों ने घंटे दो घंटे के बाद संभाला कि वो बच्चा कहाँ है, देखा वो तो बैठे हैं, हाथ लाकर देखा वो लुढ़क गया, उसमें आत्मा थी ही नहीं। गांव में पता चला। अब कहने का भाव ये है कि उनको चिता पर रख दिया, अंतिम संस्कार की तैयारी कर दी। शाम के समय आठ नौ घंटे बीत गए, इतने गांव के नगर के लोग इकट्ठे हुए, लकड़ी लुकड़ी ले गए। तब परमात्मा ने गरीबदास जी की आत्मा को वापस भेज दिया, उस प्यारी आत्मा को शरीर में। चिता से उठकर चल पड़े और आंखों देखा हाल भगवान का वर्णन करने लगे, और वो वर्णन किया हुआ उनका आंखों देखा। तो उस परमेश्वर के विषय में जो आंखों देखा हाल था, आदरणीय गरीबदास साहिब जी ने किस प्रकार परमात्मा की महिमा को बताया है वो आपके सामने अब सुनाते हैं। अपने आत्माओं, जैसे तुलसीदास जी ने।
रामायण चौपाइयों के माध्यम से बोली है। लाखों वर्ष पहले की बीती हुई घटनाएं श्री रामचंद्र की जी के इस समय में, और आज वो सबको मान्य है। इसी प्रकार आदरणीय गरीबदास साहिब जी ने उसी प्रकार उनकी जो जैसे तुलसीदास जी की दिव्य दृष्टि खुल गई थी, ज्ञान योग खुल गया था, इसी प्रकार गरीबदास जी का ज्ञान योग समर्थ शक्ति ने खोल दिया, उसके अंदर अपना ज्ञान फीड कर दिया सच्चाई। अपनात्माओं जैसे दूरदर्शी होती है दूरबीन, माइक्रोस्कोप बोलते हैं, तो उसकी रेंज होती है, कोई तो एक दो किलोमीटर तक देख सकती है, और एक देख ले मनमाना आकाश के बहुत लंबे दूर तक के इन ब्रह्मांडों को, तो उनकी रेंज में अंतर होता। तो गरीबदास जी की जो दिव्य दृष्टि थी वो श्री तुलसीदास जी से कहीं अधिक शक्तिशाली थी। अब जिस प्रकार तुलसीदास जी की कृत रामायण को हम सत मानते थे, ऐसे ही गरीबदास कृत परमात्मा की महिमा को हमने सत मानना। देखना आप सुनाते हैं आपको। काशीपुरी कष्ट किया उतरे अदर अधारे, चौरासी बंधन कटे कीनी कल्प कबीरी। भवन चतुर्दश लोक सब है टूटे जम जंजीरे। अनंत कोट ब्रह्मांड में बंदी छोड़ कहाए, सो तो एक कबीर हैं जो जननी जने नवाए। ओए होए। परमात्मा सब कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे इस परमात्मा की वाणी ते। शब्द स्वरूपी साहेब धनी, शब्द सिंध सब माही। बाहर भीतर रम रहा, जहां तहां सब ठाही। जल थल पृथ्वी गगन में, बाहर भीतर एक। पूर्ण ब्रह्म कबीर हैं वो अवगत पुरुष अलेख। अनंत कोट ब्रह्मांड का एक रति नहीं भारे। सतगुरु पुरुष कबीर हैं ये कुल के सिरजनहार। सेवक हो के उतरे इस पृथ्वी के माही। जीव उदाहरण जगत गुरु बार बार बलि जाही। अब आदरणीय गरीबदास साहब जी परमात्मा से परिचित होकर के क्या बताते हैं कि वो सारी सृष्टि के रचनहार कुल मालिक हमारे पिता सेवक होकर उतरे, कबीर दास को आए कबीर दास आए है। सेवक होकर उतरे इस पृथ्वी के माही, जीव उदाहरण जगत गुरु हो बार बार बलि जाही।
जीव को धारण करने के लिए वो जगत गुरु यानी पूरे विश्व को ज्ञान देने वाले, सच्चा ज्ञान देने वाले वो जगत गुरु। और गरीबदास जी कहते हैं मैं बार बार बलिहारी जाऊं उस परम पिता पे, उसने कैसे दया करी हमारे ऊपर। काशीपुरी कष्ट किया उतरे अदर अधारे, मोमिन को मुजरा हुआ वहां जंगल में दीदारे। कहते काशीपुरी में परमात्मा का आगमन हुआ और उतरे अधर आधार, वो किसी माँ से जन्म नहीं लिया, ऊपर तो आए अधर, अधर तो यानी ऊपर से आए नीचे। और मोमन को वहां मिले उस मुसलमान दुल्हे को जंगल में सरोवर के ऊपर। अब वो उनकी कितनी शोभा वर्णन करते हैं। कोट किरण शशि भान सुध आसन अदर विमाने, परसत पूर्ण ब्रह्म को शीतल पिंड और प्राणे। अब नीमा ने गोदी में ले रखा था परमात्मा को, जिस भगवान के नाम लेने से आत्मा भर आती है कि वो इतने दुखी हो रहे हमारे लिए, हर हम हमारे बाप में भी को नहीं, हमारा पिता हमारे पीछे पीछे घूम रहा है, हमने काल की भांग पी रखी है। कबीर साहब कहते हैं कबीर ये माया अटपटी सब घट आन अड़ी, और किस किस ने समझाऊं या कुएं भांग पड़ी। अब वो हमारे साथ लिए भटक रहे हैं, जिस परमात्मा के गुणगान सब ग्रंथ कर रहे हैं, और वो एक उस पुण्यात्मा की गोदी में है। अब उसको कितना अनुभव आनंद का हो रहा होगा पुण्यात्मा, अब कोई जीव नहीं उसको वर्णन कर सकती। अब क्या बताते हैं गरीबदास साहब जी, कोट किरण शशि भान सुध ये आसन अदर विमाने, परसत यानी छूते ही उस पूर्ण ब्रह्म को, और नीमा के शीतल पिंड और प्राण एकदम शांति सी होगी। नीमा ने परमात्मा को कैसे प्यार किया, गोद लिया मुख चूम कर वो हेम रूप झलकंते, जगर मगर काया करे जैसे दमके पदम अनंत। माने यानी एक मातृ भाव से बालक को जैसे प्यार किया करते, मुंह चूम के और सीने से लगाया। इतना सुंदर शरीर परमात्मा का जैसे सफेद बर्फ होती है, हेम रूप झलकंत, हिम, हिम माने बर्फ, सफेदी जो बर्फ की है वो सबसे अधिक मानी गई है। तो कहते हैं वो स्नो वाइट कलर था मालिक का, इतने सुंदर सफेद शरीर था। अब क्या जब घर पर लेकर आगे बालक को तो परमात्मा को देखें और के के बोले आपस में एक दूसरे की डिस्कस करते हैं। काशी उमटी गुल भया ये मोमन का घर घेरे, कोई कहे ब्रह्मा विष्णु है, कोई कहे इंद्र कुबेरे। के सिंपल चाइल्ड नहीं है ये, एक साधारण सामान्य बालक नहीं है, इतना सुंदर ऐसा रूप इसका। तो कहते हैं काशी उमटी यानी उमड़ का आगे पूरी काशी के नगर राजा तक भी आगे वहां देखने के लिए। काशी उमटी गुल भया, सारा शोर माच गया। और मोमन का घर घेरे, चारों तरफ तो घेर लिया घर उनको देखने के लिए, टोल के टोल गीत गाते आओ औरतें। और कोई कहे ब्रह्मा विष्णु है, कोई कहे इंद्र कुबेर। जो भी देख कर जानो कह रहे ऐसा बालक तो देखा ही नहीं, जैसे खुद भगवान श्री कृष्ण आ रहे हो, भगवान शंकर आ रहे हो, हो सकता है इंद्र और कबीर कुबेर मत आ रहे हो धन के देव। कोई कहे वरुण धर्म राय है, कोई कहते है ईश, सोलह कला सुभान गति ही, कोई कहे जगदीश। भक्ति मुक्ति ले उतरे वे मेटन तीनों ताप, मोमन के डेरा लिया ये कहे कबीरा बाप। कहते वो परमात्मा सबका मालिक, और उस एक जुलाहे धानक को, एक मुसलमान जुलाहे धानक को और परमात्मा पिताजी बोलते हैं, बाप कहते हैं। कोई कहे छल ईश्वर नहीं, कोई किन्नर कहलाए, कोई कहे गण ईश का जो जो मातृ साए। अब जैसे जितने नाम धरे ना उस बालक के ऊपर है, कहते हैं उतना ही वह निम्मा उनने धमकावे, क्यों मेरे बच्चे का नजर लगाओगे तुम, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। खलक मुल्क देखण गया वहां राजा प्रजारीत, जम्बू दीप जिहाने में वो उतरे शब्द अतीत। दुनी कहे यू देव है, ये देव कहते हैं ईश, ईश कहे ये पार ब्रह्म है पूर्ण विश्व बीश। अपने आत्माओं अब क्या बताते हैं जो दास आपको वेदों और इस सत्य कथा से पढ़कर आपको प्रमाणित करना चाहता है कि कौन भगवान है, कहाँ प्रमाण है। एक तो आंखों देखा प्रमाण, ये एफिडेविट गरीबदास जी दे रहे, और फिर आपको वेदों में दिखाएगा दास, और फिर कबीर परमात्मा जी की लीला जो 600 वर्ष पहले आदरणीय धर्मदास जी ने लिखी थी अपने कर कमलों से, वो दिखाएगा।
तो हम अपने भगवान को समझ लेंगे, पा लेंगे। अब क्या बताया है, दूध ना पीवे ना अन्न भखे ना पलने झूलंत, अदर अमान ध्यान में ये कमल कला फूलंत। अब क्या बताते हैं कि 25 दिन के हो गए भगवान कबीर साहेब, यानी एक लीला में शरीर में, और ना कुछ अन्न खावे ना कोई दूध पीवे, और स्वस्थ ऐसे जन जैसे रोज 1 किलो दूध पीता हो बालक, इतना स्वस्थ शरीर, और जैसे कमल की, कमल की तरह कहते हैं नो एकदम शरीर बढ़ता दिखे उनका। कमल का एक नेचर होता है, स्वभाव है। कमल का फूल किसी सरोवर में हो और उसमें जब जल भरता, भरना शुरू कर दिया जाए तो जितना स्पीड से, से जल ऊपर होगा तो कमल का फूल वो पौधा उतना ही साथ के साथ उसे ऊपर रहेगा, इतनी स्पीड से बढ़ जाएगा। तो यहाँ क्या बताना चाहते हैं, उसे तुलना कर रहे हैं आदरणीय गरीबदास साहब जी की स्वस्थ तो ऐसा, ऐसा दिखे जैसे रोज किलो दूध पीता हो बालक, लेकिन खा पी कुछ नहीं रहे थे। तो नीमा को चिंता हुई, रोने लगी बुरी तरह के ये बालक मरेगा, कुछ खाता पीता नहीं, अब तो ये कुछ ही समय घंटों का ही मेहमान है। बहुत बुरी तरह विलाप कर रही थी, बहुत बुरी तरह विलाप करने लगी। अब परमात्मा कहते हैं करे करावे साइया मन में लहर उठा। रो रही थी अपने भगवान शिव जी को याद कर करके कि हे भगवान शिव जी, हे दाता, या तो ये बालक देना ही नहीं था, अपना रो पीट के समय पास कर रही थी। अरे परमात्मा, अब ये दिया है वापस ले रहे हो, अब ये आपकी दासी अब जीवन नहीं इस बिना, ये फाइनल फैसला। ये तो मालिक अंतर्यामी थे, समझ गए थे अब बुढ़िया मरेगी, इतना मर तक के दे, क्योंकि वो नहीं मरना था, वह कितना मरे थी, पर उसका भय बढ़ गया कसूता और उसको संतुष्टि हो नहीं सकती। तो परमात्मा ने शिव को का रिमोट दबाया, शिव जी भगवान का। शिव उतरे शिवपुरी से वो अवगत बदन विनोद, मैं के कमल खुशी भये जब लिया ईश को गोदे। अब कबीर साहब ने प्रेरणा की भगवान शिव जी को कि तेरी कौन आत्मा तुझे याद कर रही है, ऐसी ऐसी विलाप कर रही है। तो वहां एक साधु रूप बना के, महात्मा का रूप बना के शिव जी आके खड़े हो गए वहां और कहा माई क्यों रो रही है? और वो रो रही थी, एक बार सरसरी सी नजर देख कर रो रही थी कि बाबा जी के ले रही, बड़ा कुछ खाता ना पीता।
भगवान शंकर ने पूछा कि माई क्यों रो रही हो, क्या बात, क्या आपत्ति है तेरी? अक महाराज जी तेरे बस का को नहीं मेरा, मेरा दुख निवारण करना। नो कह कर रोते रोते फिर रो पड़ी बहुत बुरी तरह। भगवान शंकर ने कहा कि हे माई, नो कह ऐसे कहते हैं अपना दुख किसी के सामने कह दे तो हल्का हो जाता है, इसी दृष्टिकोण से बता दे तू क्यों रो रही है। तब उसने बताया कि पहले तो हमारे कोई संतान नहीं थी, और एक दिन मैंने सच्ची आत्मा से अपने भगवान शंकर जी को याद किया था, उसने मुझे ये लाल दे दिया, कमल के फूल पर मिला मुझे, स्नान करने गए थे हम दोनों। और अब महात्मा जी ये कुछ खाता पीता नहीं, 25 दिन का हो गया, और इसलिए रो रही हूं कि ये मरेगा और साथ मरूंगी मैं, अब मैं जी नहीं सकती इसके बिना। मैं नो रो सु भगवान, नो रो सु रो रही हूं महात्मा जी। तो भगवान शिव ने कहा तेरा बच्चा तो दिखा मुझे। माई लाई उठा के और बच्चे को परमात्मा नवजात शिशु 25 दिन के बालक को सोचा कि महात्मा के चरणा में घेर दूं, कुछ आशीर्वाद प्राप्त हो जाए, इसकी जिंदगी बढ़ जाए, आयु बढ़ जाए। जो ही शिव जी के चरणों में बच्चे को नू डाला, वहां से उठ गए भगवान आकाश में, और भगवान शिव जी के सिर के पैरेलल में हवा में ऐसे स्थिर हो गए बालक। अब वह my no सोच रही नीमा कि इस बाबा जी की करामात है, मेरे बच्चे को इतना ऊंचा उठा दिया जमीन तक, तो उसका हौसला सा बढ़िया की बात बनेगी। अब शिव जी ने ऐसे हाथ किया, भगवान उनके कबीर परमात्मा शिव जी के हाथों में आ गए। और फिर उन दोनों की बात हुई। परमात्मा ने कहा कि शिव इनको कह दे एक कुंवारी गाय ले आवे, एक कोरा बर्तन ले आवे कुम्हार के ते स्वस्थ, और उसको धो के और आप इसके कमर पे हाथ मार दिए कुंवारी बछिया के, वह दूध देगी और उस दूध ने पीऊंगा। शिव ने कहा कि माई तेरा पति कहाँ है, आका भी बुलाती हूँ। वो अंदर था कि आइयो जी, ऐसे ऐसे महाराज जी कह रहे हैं, एक बछिया लिया, एक बर्तन लाना कोरा कुमार के थे। अब गया वो नीरू, एक बछिया ले आया। भगवान शंकर ने उसके कमर पे हाथ थपकी मार दी, आशीर्वाद भरा हाथ रख दिया, और वो छोटा सा पात्र था वो गाय के नीचे रख दिया बछिया के। अब वो दूध चल पड़ा, पात्र भरते ही बंद हो गया। वो दूध परमात्मा ने पिया और शिव जी चला गया। अपने आत्माओं ये प्रमाण गरीबदास साहब जी कहते हैं, दूध न पीवे न अन्न भखे न पालड़े झूलनते, दास गरीब।
अदर ध्यान में ये कमल कला फूलंते। दूध न पीवन अन्न बखे है नहीं पलने झूलंते। अदर अमान ध्यान में कमल कला फूलंते। शिव उतरे शिवपुरी से वो अवगत बदन विनोदे। मैं के कमल खुशी भये जब लिया ईस को गोदे। परमात्मा को गोदी में ले लिया। अब दोनों भगवानों की जब नजर में नजर मिली, कहते हैं नजर नजर से मिल गई किया ईस प्रणाम। शंकर भगवान ने उस बालक को प्रणाम किया, गोदी में लिए लिए मत्था टेका। और धन मो मन धन पूर्णा ये धन काशी काम के धन है इस नगरी का जहां ऐसे सिद्ध पुरुष आए। अब शंकर जी भी ना समझ सके ये कौन है। सात बार चर्चा करी बोले बालक बैने, शिव को कर मस्तक धरा ल्या मोमन एक धेनु, एक धेनु लिया धेनु यानी गाय। अनब्यावर को दूहत है दूध दिया तत्काल, पीवे बालक ब्रह्म गति ता शिव भय दयाल। अपनात्मा ये तो आदरणीय गरीबदास साहिब जी की वाणी में स्पष्ट हुआ कि शिव जी वहां अपनी शिवलोक से आए थे शिवपुरी तक, और परमात्मा को के उनकी बातचीत हुई थी। और अपने आत्मा आदरणीय धर्मदास साहिब जी ने कबीर परमेश्वर जी की लीला 600 वर्ष पहले लिपिबद्ध की थी। और फिर काल के दूत कबीर पंथ में घुस गए, क्योंकि काल ने कहा था कि जब तुम जालोगे यहाँ पृथ्वी से और तब आपका जो पंथ चलेगा बारह नकली पंथ चलाऊंगा कबीर नाम ते, और वो झूठे नाम देंगे शास्त्र विरुद्ध और कहेंगे हम कबीर पंथी और आओगे मेरे मुंह में। और कहते हैं द्वादश पंथ करूं मैं साजा, नाम तुम्हारा ले करूं आवाजा। ये द्वादश पंथ नाम जो ले ही सो हमरे मुख आन समोई, और अनेक पंथ मैं चलाऊं या विद जीवों को भरमाऊं। बारह तो कबीर पंथ के बारह पंथ, और अनेक पंथों में ये राधा स्वामी पंथ, जय गुरुदेव पंथ, धन धन सतगुरु पंथ, ठाकुर जी वाला पंथ, और ये सच्चा सौदा सिरसा जगमाल वाली यु गंगुआ वाला पंथ, एक दिनोद भिवानी वाला ताराचंद वाला पंथ।
एक आगरा वाला पंथ, ठाकुर वाला पंथ, ये सारे के सारे सतलोक और सचखंड की महिमा बताते न, कख नहीं पता उसके बारे में। तो ये काल के चलाए हुए पंथ हैं और इनके मुखिया जो थे वो बहुत पुण्यकर्मी प्राणी थे, परमात्मा के बच्चे थे, और वो बिछुड़ गए भगवान थे, फंस गए काल के, उन इसका दुरुपयोग करके करोड़ों जीवों को अपने जाल में फंसा दिया। तो पुण्यात्माओं, इन कबीर पंथियों ने कबीर सागर में बहुत कुछ काट छांट कर ली अपनी बुद्धि अनुसार और उसको छपवा दिया, फिर भी सच्चाई को छुपा नहीं सके। अब आपको दिखाते हैं, पहले तो उस कबीर सागर के अंदर दिखाते हैं अपनी सोच से कुछ काट छांट कर, क्योंकि क्या होता था कि भक्ति जहां नहीं होती, भगवान का संग नहीं होता, सत भक्ति नहीं होती, तो उसमें क्या होता है कि जो कथाएं परमात्मा के विषय में सुनाई जाती हैं तो आम व्यक्ति विरोध करता है, और जो वैसे लोक वेद सुनाने वाला व्यक्ति केवल कथावाचक है वो प्रमाणित कर नहीं सकता। तो जिस कारण से उन्होंने कबीर सागर में कुछ अंश को धीरे धीरे हटाना शुरू कर दिया कि जिससे एक सिंपल सा बन जा, आम आदमी स्वीकार कर ले, या उनकी भूल थी तो उसकी पूर्ति करने के लिए मालिक को पता था कि ऐसा ये काल करवाएगा, तो आदरणीय गरीबदास साहिब जी के माध्यम से अपनी सच्ची महिमा फिर दोबारा से अमृतवाणी उनके द्वारा वर्णित करवा दी। उसकी पूर्ति गरीबदास साहिब जी की वाणी से होती है। और परमात्मा ने स्पष्ट कहा लिखा है, छह सौ वर्ष पहले बोला था कि बर्मा पंथ जो होगा गरीबदास वाला, सत्रह सौ चौहत्तर में उसका जन्म होगा, संवत सत्रह सौ चौहत्तर, और वैसे गलती से पचहत्तर लिखा कबीर सागर में। तो उस समय वो जो आएगा मेरा हंस, उसके द्वारा जो अमृतवाणी मेरी वाणी पुनः प्रकट होएगी, लेकिन उस गरीबदास के पंथी उसको समझ नहीं सकेंगे। फिर उसी पंथ में मैं ही फिर आऊंगा धर्मदास, और सभी पंथ मिटा के एक पंथ चलाऊंगा, ऐसा कहा था। परमात्मा स्वयं नहीं आए, दास को भेज दिया। पुण्यात्माओं, हो सकता दास की अर्जी सुन ली हो मालिक ने कि दाता आपको बहुत परेशान करते हैं आपके बच्चे, उस काल से प्रेरित होकर के इस दास को हो सकता स्वीकार करके इसलिए भेज दिया। तो अब आपको दिखाते हैं कबीर सागर के अंदर, और फिर दिखाएंगे वेदों में, और परमात्मा की वो वाणी फिर सिद्ध हो जाएगी। वेद मेरा भेद है, मैं ना मिलूं वेदन के माही, और जोन वेद से मैं मिलूं वो वेद जानते नहीं। देखिएगा कबीर सागर, ये कबीर सागर संपूर्ण ग्यारह भाग, इसके कौन प्रकाशक है?
ये देखिए श्री खेमरा श्री कृष्ण दास प्रकाशन बंबई, यहाँ देखिएगा। जो संशोधक है वो भी कबीर पंथी है, कबीर पंथी भारत पथिक स्वामी विपुलानंद बिहारी द्वारा पुरस्कृत। मुद्रक एवं प्रकाशक है खेमरा श्री कृष्ण दास, अध्यक्ष श्री वेंकटेश्वर प्रेस, खेमरा श्री कृष्ण दास मार्ग, मुंबई। अब इसके हम आपको दिखाते हैं, ये है ज्ञान सागर, इसके चौहत्तर पृष्ठ पर। सुन जुल्हा मन भयो आनंदा, जिमी चकोर पायो निश्चंदा, ले सुत चले हरस मन की ना, और तासो पुनः अस बोल ही दीना। सुत काशी को ले चले, यानी पुत्र को प्राप्त करके चल पड़े। लोग देखण ते आव, अन्न पानी बख्शे नहीं, जुल्हा शोक जनाव। तब जुल्हा मन कीन तिवाना। इन कबीर पंथियों ने कहा इसको सेट किया है कि ये जो नीरू था जुलाहा, रामानंद जी के पास गया कि हे महाराज, मैंने एक पुत्र मिला है और कुछ खाता पीता नहीं, कुछ युक्ति बताओ। तो रामानंद जी ने बताया कि एक कुंवारी गाय लाकर उसके पास खड़ी कर दो और फिर वो अपने आप दूध देने लग जाएगी, वो दूध पीवेगा। यो कोई सिद्ध पुरुष आया हुआ है। ये तो है कबीर पंथियों की अपनी जोड़ जुगाड़। लेकिन सच्चाई गरीबदास जी ने बा, बात तो ये सच्ची है कि कुंवारी गाय का दूध पिया, लेकिन गरीबदास जी ने वो आंखों देखा चित्रण किया। पुनः उन्होंने बताया कि शिव जी आए थे शिवलोक ते, क्योंकि वो शिव के पुजारी थे। उस दिन उस नमक गौरी शंकर और सरस्वती नाम के ब्राह्मण थे, और आकर के फिर उन्होंने युक्ति कबीर परमात्मा ने उसको बताई थी शिव जी को, और फिर वो ऐसे किया गया था। फिर भी जैसे है, हमने सिर्फ ये देखना है कि घटना ऐसी ही घटी, लीला ऐसी ही थी। आगे क्या कहा, तब जुल्ला मन कीन तिवाना, रामानंद सो कही उत्पाना, मैं सुत पायो बढ़ा गुणवंता, कारण कौन बखे नहीं संता। हे संत रामानंद जी, एक मेरा बहुत अच्छा बेटा है और कुछ खाता पीता नहीं, क्या कारण है? रामानंद ध्यान तब धारा, जुल्लासों तब वचन उचारा, पूर्व जन्म में ते ब्राह्मण जाति, हर सेवा की नी बलि बाती।
कुछ तुम सेवा हर की चूका, ताते भयो जुल्हा का रूपा। प्रीति प्रभु गए तुर लेनी, ताते उद्यान में सुत तोहे दीना। ठीक है, अब ये नीरू है, नूरी नहीं, गलत से लिखा गया, नीरू, नीरू वचन, वो नीरू बोला, हे प्रभु जस की ना तस पायो, आरत हो तो दर्शन आयो, सो कहिए उपाय गुसाई, बालक अक्षुदावंत कुछ खाई। ऐसा जतन करियो दाता, तो जो मेरे गेल बनी सो बनी, अब ऐसा कोई युक्ति बताओ जिससे मेरा बच्चा कुछ खा पी ले। सो कहिए उपाय गुसाई, बालक अक्षुदावंत यानी भूखा कुछ खाई। रामानंद अस युक्ति विचारा, तुम सुत कोई ज्ञानी अवतारा। तुम्हारा बेटा कोई ज्ञानी अवतार है, कोई विद्वान पुरुष है, इसलिए ऐसे खाएगा ये। रामानंद, हाँ, एक बछिया जाही बैल नहीं लागा, सो ले ठाड करो ते आगा। कि एक बछिया ले आना जिसको बैल ने कभी टच ना किया हो, अर्थात कंवारी। ये देखिए, बछिया जाही बैल नहीं लागा, सो ले ठाड करते ही आगा। दूध चले ते थन ते, दूध धरो छिपाए, अक्षुदावंत जब होवे ता कह देखवाए। अब कहते हैं जुल्ला एक बछिया ले आवा, और चलो दूत कोई मरम न पावा। चलो दूत जुल्ला हरसाना, राख छिपाई कहू नहीं, कहू नहीं जाना। अब यहाँ पुणात्मा जैसा भी है, अब ये प्रमाणित हुआ कि 600 वर्ष पहले परमात्मा ने जो लीला की थी वो लिपिबद्ध की गई। उसके बाद आदरणीय गरीबदास साहिब जी के समय भी उन्होंने कंवारी गाय का दूध पिया, और आदरणीय गरीबदास साहिब जी ने भी अपनी वाणी में प्रमाण किया कि 600 वर्ष पहले परमात्मा जब आए थे उन्होंने एक कंवारी गाय का दूध पिया, उससे उनकी परवरिश की लीला हुई। अब हमारे वेद क्या बताते हैं परमात्मा के गुणों को, परमात्मा की महिमा। अब इतने प्रमाण मिलने के बाद फिर हम संतुष्ट हो जाएंगे, हु इज गॉड। अब देखिएगा, आपको दिखाते हैं ऋग्वेद, ऋग्वेद मंडल नंबर 9, 10 ये इकट्ठे जिल्द है, अनुवाद है इसमें। ये किसने अनुवाद किया है, कहाँ से छपा है? प्रकाशक है सार्वदेशिक आर्य प्रतिनिधि सभा, महर्षि सिद्धांत भवन, रामलीला मैदान, नई दिल्ली। और ये नीचे है मुद्रक है प्रिंस ऑफसेट प्रिंटर्स, 1510 पटौदी हाउस, दरियागंज, नई दिल्ली से प्रकाशित। अपने आत्माओं यहाँ से हम शुरू करेंगे ऋग्वेद मंडल नंबर 9 और सूक्त नंबर 1।
ये देखिएगा, यहां से प्रारंभ से लेंगे हम, यहां से ऋग्वेद मंडल नंबर 9 सूक्त नंबर 1 का मंत्र नंबर 1 में ये देखना, यहाँ हे परमात्मन यानी परमात्मा की महिमा चल रही है। फिर ऋग्वेद मंडल नंबर 9 और सूक्त नंबर 1 का मंत्र नंबर 2 में हे परमात्मन आप, है ना, परमात्मा के, के विषय में। 3 नंबर मंत्र में हे परमात्मन, 4 नंबर मंत्र में हे परमात्मन, 5 नंबर मंत्र में हे परमात्मन, और 6 नंबर में ऋग्वेद मंडल नंबर 9 सूक्त 1 मंत्र 6 में हे परमात्मन, यानी परमात्मा की महिमा वेद में वर्णित की जा रही है। अब इन आर्य समाजियों के दयानंद के चेलिया के याद आ गई दयानंद की थूरी के दयानंद जी महर्षि दयानंद तो निराकार बताओ भगवान को, आगे साकार लिखा है इसमें तो, तो वहां पैंतरा बदल गई ये, वहां भगवान लिखना बंद कर दिया, पुरुष लिखना शुरू कर दिया। अब पुरुष माने दयानंद खुद का भगवान पूर्ण परमात्मा होता है, ये भी कंसेप्ट क्लियर करेंगे पहले। अब परमात्मा कहते हैं।
आइए अब हम उन श्रद्धालुओं के अनुभव जानते हैं जो Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj जी से दीक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ति मार्ग पर चल रहे हैं।
नमस्कार सर।
सत साहेब जी,
सर क्या नाम है आपका?
मेरा नाम यूसुफ साहू है।
यूसुफ साहू जी, आप कहाँ से हैं?
मैं कवर्धा, जिला कबीरधाम, छत्तीसगढ़ का निवासी हूँ।
यूसुफ जी, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा आपने कब ली?
मैंने संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा 15 मार्च 2016 में ली थी।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले क्या आप कोई भक्ति साधना भी करते थे?
मेरा परिवार जो है गायत्री परिवार से उपदेशी था, तो उन्होंने जो साधना बताई थी वो सारी साधनाएं हम लोग कर रहे थे। मेरे पिताजी यहाँ तक कि ढाई ढाई घंटे तक बैठकर जो गायत्री मंत्र था उसका जाप किया करते थे, और कई बार जो हवन यज्ञ होते थे उनमें भी मैं पार्टिसिपेट करता था। तो इस तरह की साधनाएं हम लोग कर रहे थे, उपवास रहना और मंत्र जाप करना, जैसे कि कोई मंत्र किसी ने बता दिया कि इस मंत्र के जाप करने से ये लाभ होगा, हमने कर लिया, इस तरह की साधना हम लोग कर रहे थे।
यूसुफ जी, जैसे कि आपने बताया कि आपके घर में जो भक्ति होती थी, आपके जो माताजी पिताजी भक्ति करते थे वो गायत्री परिवार से रिलेटेड था, वही कल्चर था। तो फिर संत रामपाल जी महाराज की शरण में आप कैसे आए?
हुआ यूँ कि मेरे पिताजी जो थे वो काफ़ी बीमार रहने लगे थे, सन दो हज़ार बारह तेरह की बात है। तो एक समय ऐसा आया जब वे जो है मरने की कगार, कगार पे थे। उनके पूरे बॉडी में पेन होता था और दिन में 10 बार दस्त आना, इस तरह की समस्याएं होती थी। पूरा शरीर कमज़ोर हो चुका था। तो पिताजी को जो है संत रामपाल जी महाराज जी की किताब ज्ञान गंगा किसी संत रामपाल जी महाराज जी के शिष्य के द्वारा मिली।
तो उन्होंने कुछ दिन तक उसको पढ़ा। पंद्रह दिन तक उन्होंने संत रामपाल जी महाराज जी की जो फ़ोटो थी उस पुस्तक में, उसके सामने माथा टेका और इतने मात्र से उनको लाभ मिलने स्टार्ट हो गए। सतलोक आश्रम बरवाड़ा में फ़ोन लगाकर वहाँ जाने का रास्ता पूछा और गांव के तीन चार लोगों को लेकर वे निकल गए आश्रम की ओर। मात्र वे डेढ़ सौ किलोमीटर दूर बिलासपुर पहुँचे थे, उतने में उनके शरीर की जो आधी बीमारी थी वो लगभग छूमंतर हो गई। ये बिल्कुल अविश्वस-, अविश्वसनीय था, क्योंकि इससे पहले पिताजी ने लगभग बहुत सारे हॉस्पिटल्स जैसे कि एम्स दिल्ली, वहाँ तक गए मेरे पिताजी, और तांत्रिक जितने बाबा जिन्होंने सुन रखे थे आसपास के लोग, बैगा होते हैं हमारे इलाके में, उनके पास भी गए मेरे पिताजी, उनसे भी इलाज कराया। सारे इलाज करा के थकने के बाद में मेरे पिताजी जो है संत रामपाल जी महाराज जी के पास जाने का एक निर्णय लिए। जब मेरे पिताजी सतलोक आश्रम बरवाला पहुँचे तो वहाँ जाने के बाद मेरे पिताजी को दिखाई दिया कि यहाँ जो है एक अलग ही वातावरण है, सारे लोग भगत जी भगत जी कहकर अभिवादन कर रहे हैं और वहाँ का माहौल देखकर पिताजी को लगा कि यहाँ से जाएं ही ना। तो उन्होंने क्या किया कि वहाँ से नाम दीक्षा ले लिया। तो जब मैं छुट्टियों में घर आता था तो मैं देखता कि मेरे पिताजी का जो पूरा नेचर है वो चेंज हो चुका है। पहले मेरे पिताजी बहुत गुस्सैल थे और बात बात पे मारपीट हमारे घर में एक आम बात थी। तो अचानक से मेरे पिताजी के अंदर इतना चेंज आना कि वे बिल्कुल एक हंसमुख व्यक्ति बन चुके थे और बहुत ही नम्र स्वभाव के हो चुके थे। ये सारी चीज़ें देखकर मुझे बहुत आश्चर्य हुआ। मेरे घर में पूरा माहौल एक स्वर्ग की तरह हो चुका था। मैं देखता कि घर में संत रामपाल जी महाराज की किताबें पड़ी हुई है, मेरे पिताजी उसको पढ़ते रहा करते थे। मैंने भी उस पुस्तक, उन पुस्तकों को मांग कर पढ़ना स्टार्ट किया, जैसे कि आध्यात्मिक ज्ञान गंगा, गहरी नज़र गीता में और गरिमा गीता की। उस समय गीता तेरा ज्ञान अमृत, इस पुस्तक को मैंने काफ़ी अच्छे से पढ़ा। तो डेढ़ महीने की उस छुट्टी में मैंने वो सारी किताबें लगभग पढ़कर समाप्त कर दी। और साथ में मैंने एक और काम किया कि गीता और जो वेद हमारे घर में रखे हुए थे उनसे मिलान करता गया। तो दास को ये निष्कर्ष समझ में आया कि संत रामपाल जी महाराज जी ने जितनी बातें लिखी है वो सारी की सारी बातें शास्त्रों से प्रमाणित है। मैंने गीता और वेद में मिलान करके जब देखा तो मैंने पाया कि जो बातें संत रामपाल जी महाराज ने किताबों में लिखी है वो सारी बातें वहाँ से हूबहू मिल रही है। इस कारण से मैं इतना तो समझ, समझ में आ गया था मेरे को कि संत रामपाल जी महाराज कोई आम इंसान नहीं है, उनका ज्ञान कोई और किसी और संत के पास बिल्कुल नहीं है। ये सोचने के बाद में मैंने स्कूल से निकलते ही सन 2016 में स्कूल से पास आउट होते ही मैंने सबसे पहले संत रामपाल जी महाराज से जाकर नाम दीक्षा लिया। मैंने नाम दीक्षा लिया था नामदान केंद्र सुरेगांव जिला बालोद से।
सर कहते हैं जो भी संत रामपाल जी महाराज से श्रद्धालु नाम दीक्षा लेते हैं उनको लाभ होते हैं, तो क्या आपके साथ भी कुछ ऐसे अनुभव रहे?
लाभ तो इतने सारे हैं कि मैं जब बताने लग जाऊं तो ये पूरा दिन निकल जाए, पूरी रात निकल जाए, फिर भी शायद वो लाभ ख़त्म ना हो। सबसे पहला लाभ तो ये हुआ था कि मेरे पिताजी जो कि मरने की कगार पे थे, उनको जीवन दान मिला, उनकी सारी बीमारियां लगभग ख़त्म हो गई। उसके बाद में मेरी बहन के बारे में बताना चाहूँगा, उसको माइग्रेन की समस्या थी, लेकिन जैसे ही पिताजी ने नाम दीक्षा लेकर घर में जोत जोत लगाना और तीनों टाइम की आरती पूजा ये स्टार्ट किया, तो धीरे धीरे करके हमारे घर में लाभ होने स्टार्ट हो गए लोगों को। हमारे हमारे घर में पांच सदस्य रहते हैं, मेरे माता पिता और मेरे दो भाई बहन और मैं, तो सभी को कुछ ना कुछ लाभ होने लग गए। फिर क्या हुआ कि जब मैंने नाम दीक्षा लिया, नाम दीक्षा लेने के उपरांत मैंने पहली बार में ही जेईई मेंस निकाल लिया था गुरु जी की दया से, भगवान संत रामपाल जी महाराज जी की दया से। और उसके बाद में मैंने आईआईटी जेईई एडवांस के लिए प्रिपरेशन के लिए कोटा जाने कोटा जाने का निर्णय लिया, कोटा राजस्थान। और वहाँ जाने के बाद में जिसके कारण से मेरा जो शरीर था बिल्कुल वीक होता गया, तरह तरह की बीमारियाँ मुझे जकड़ ले जक, जकड़ती गई। मेरी स्थिति इतनी ख़राब थी कि मैं एक संतरा भी पचा नहीं पा रहा था, इतना कमज़ोर हो चुका था मैं। तो ये बात है लगभग जुलाई अगस्त की। मेरे पिताजी उस समय मुंडका आश्रम में थे, तो उन्होंने मुझे कहा कि बेटा तू तुरंत मुंडका आश्रम आ जा। मुंडका आश्रम संत रामपाल जी महाराज जी का आश्रम। तो वहाँ जब मैं पहुँचा, मात्र छः दिन मैं वहाँ पर रहा था और छः दिन के अंदर अंदर मेरा शरीर जो एकदम वीक हो चुका था पूरी तरह से हेल्दी हो गया, तंदुरुस्त हो गया। तो भगवान की दया रही कि उसके बाद मैं दोबारा आकर अपना पढ़ाई कंटिन्यू कर पाया। संत रामपाल जी महाराज जी के इस आश्रम में कुछ कुछ सेवाएं मिली। उन सेवाओं को करने के दौरान मेरे नाक की एक समस्या थी, उसका भी मुझे निजात मिला। जैसे पहले मेरे साथ ये समस्या थी कि जब भी मैं सांस लेता तो उससे आवाज़ आती थी, सीटी की आवाज़ आती थी, और कभी-कभी मेरा नाक इतने बुरे तरीके से ब्लॉक होता कि मैं मुंह से सांस लेता था। नाक से जब छींकता था मैं तो छींकने के साथ साथ नाक से खून निकलता था कई बार। इस तरह की समस्याएं थी। मेरे आँख से आंसू निकलना ये बिल्कुल कॉमन था। मैं थोड़ी देर भी मतलब गर्म हवा में नहीं रह पाता था। ये सारी समस्याएं जो थी लगातार मुझे परेशान करे जा रही थी। लेकिन जैसे ही मैं संत रामपाल जी महाराज जी के आश्रम में सेवाओं में गया, सेवा करते करते ही भगवान की दया से एक डॉक्टर के थ्रू मेरा इलाज चलना स्टार्ट हुआ इसके लिए, और एक छोटे से ऑपरेशन मात्र से ही मेरी जो नाक की समस्या थी वो पूरी तरह से ख़त्म हो गई। ये बहुत बड़ा लाभ हुआ मुझे। उसके बाद में इन दो सालों में मैंने लगभग बिल्कुल जीरो के बराबर पढ़ाई की थी, और मैं हर बार इस बात से डरता था कि कहीं मैं इस बार फैल ना हो जाऊं अपने कॉलेज के दौरान। ट्वेल्थ के बाद से मेरी रुचि पढ़ाई में बिल्कुल कम हो चुकी थी, इसलिए मैं हर बार जो है भगवान की कृपा ही समझता हूँ कि मैं किसी तरह से पास हो पाया। और चार साल का बीटेक मेरा कंप्लीट भी हो गया। भगवान की ऐसी दया रही कि गेट का एग्जाम भी मैंने दिया बिना प्रिपरेशन के। उसमें मेरा ऑल इंडिया रैंक आया पाँच सौ चौरानवे माइनिंग ब्रांच में।
हर बार जो है एक कोल इंडिया लिमिटेड नाम की कंपनी है जो कि माइनिंग इंजीनियरिंग करने वाले स्टूडेंट्स के लिए एक सपना होता है कि काश मेरा वहाँ नौकरी लग जाए, जॉब लग जाए। तो भगवान की दया से जहाँ उस कोल इंडिया लिमिटेड की वैकेंसी, मैनेजमेंट ट्रेनिंग की वैकेंसी मात्र 200-300 निकलती थी, उस साल उस कंपनी ने 700 वैकेंसी निकाली और मेरा रैंक पाँच सौ चौरानवे था। संत रामपाल जी महाराज जी की विशेष कृपा रही कि मेरा सिलेक्शन एक ही बार में कोल इंडिया लिमिटेड में हो गया। और उसके बाद में लगातार परमात्मा की दया से ये जो लाभ है वो मुझे दिखाई देते रहे। जैसे कि मेरा दो बार एक्सीडेंट भी हुआ इसी इसी साल, मतलब 2023 में दो बार एक्सीडेंट भी हुआ। लेकिन पहली बार जो है मैं बिल्कुल मेरे को मामूली खरोच आई थी। दूसरी बार जो चोट लगा वो भी लगभग मामूली थी, लेकिन मैंने डाउट के लिए, डाउट क्लियर करने के लिए कि कहीं मेरे को चोट कोई गंभीर तो नहीं आई है, पहले तो मनेंद्रगढ़ के हॉस्पिटल में, जो कि कोल इंडिया की हॉस्पिटल है, वहाँ मैंने इलाज कराया, वहाँ मैंने टेस्ट कराया, वहाँ भी नॉर्मल निकला। दोबारा कंफर्म करने के लिए कि कहीं कहीं क्या पता कि कोई अंदरूनी चोट आई हो, मैं अपोलो हॉस्पिटल गया बिलासपुर, वहाँ भी मैंने चेकअप कराया, सब कुछ बिल्कुल नॉर्मल था। तो ये भगवान की विशेष दया रही कि इतनी भयंकर, मतलब इतना भयंकर एक्सीडेंट होने के बावजूद मुझे जो है मामूली चोटें ही आप आई थी। तो इस तरह के लाभ गुरु जी की दया से लगातार मुझे होते रहे हैं।
जैसे कि अभी संत रामपाल जी महाराज से बहुत सारे ये आईआईटी या मैनेजमेंट स्टूडेंट जुड़ रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा जुड़ रहे हैं। तो सर संत रामपाल जी महाराज शुरू से ही भक्ति दे देते हैं, तो एक हमारे समाज में धारणा है कि भक्ति तो बाद का काम है, बुढ़ापे का काम है। कहीं ना कहीं आप भक्ति करके अपने जो आपकी जो यंग लाइफ है उससे कहीं समझौता तो नहीं कर रहे हैं?
बिल्कुल नहीं। संत रामपाल जी महाराज जी ने हमको बताया है, यदि हम इस समय भक्ति कर लेंगे तो जो बुढ़ापा है हमारा वो अच्छे से कट पाएगा। यदि हम इस समय भक्ति नहीं करते हैं तो हमारे कर्म ऐसे ही बिगड़ते जा रहे हैं। हमको जो पुण्य, हमने जो पुण्य पिछले जन्मों में कमाए थे उसी को हम इस जन्म में खर्च कर रहे हैं, संत रामपाल जी महाराज जी बताते हैं। तो जब तक हमारा बुढ़ापा आता तब तक हमारे पुण्य बहुत क्षीण हो चुके रहते हैं, तो उससे हमको कष्ट पे कष्ट आने लगते हैं। उन कष्टों से बचने के लिए ही इस समय भक्ति करना बेहद जरूरी, सबसे पहली बात। और दूसरा, हम, हमको जो सांस मिला है ये बहुत ही अनमोल है। तो एक एक सांस जो हमारा जा, हमारा जा रहा है, हम मौत की ओर बढ़ते जा रहे हैं। और ये जो मनुष्य जीवन है इसका मूल उद्देश्य ही है कि हम भक्ति करके संसार से पार हो सके। यदि हम जवाने में भक्ति नहीं करते हैं, क्या पता हमारी कल मृत्यु हो जाए, क्या पता बुढ़ापा ही ना आए और हम, हम उससे पहले ही इस लोक से चले जाएं, तो हम भक्ति कर ही नहीं पाएंगे और बिना भक्ति के ये जीवन व्यर्थ चला जाएगा, हम यहाँ से नहीं निकल पाएंगे।
यूसुफ जी एक बात और, जैसे कि आप एक पढ़े लिखे व्यक्ति हैं और मैंने आपसे शुरुआत में पूछा कि पहले आप क्या भक्ति साधना करते थे, तो आपने बताया कि हम जो पारंपरिक पूजाएं जो देवी देवताओं की पूजा करते थे, और संत रामपाल जी महाराज जी के बारे में क्या है कि वो देवी देवताओं की पूजा छुड़वाते हैं। ये बात सही है कि संत रामपाल जी महाराज से अगर भक्ति लेनी है तो देवी देवताओं की पूजा छोड़नी पड़ेगी?
पूजा छोड़नी नहीं है। संत रामपाल जी महाराज जी कहते हैं कि तीनों देवा कमल दल बसे, ये ब्रह्मा विष्णु महेश, और प्रथम इनकी वंदना फिर सुन सदगुरु उपदेश।
संत रामपाल जी महाराज जी जो हैं हमको जब प्रथम नाम देते हैं तो उनमें इन्हीं देवी देवताओं के ही मंत्र होते हैं, हम उन्हीं का ही जाप करते हैं। बस हमारी पूजा विधि में, हमारी साधना में फ़र्क आया है, लेकिन हम उनको छोड़ नहीं रहे हैं। जैसे कि मैंने कहा था कि जो ये संसार रूपी वृक्ष है, इसके सही भागों को संत रामपाल जी महाराज जी ने विस्तार से बताया है। तो उन्होंने ये भी बताया है कि ब्रह्मा विष्णु महेश जो है ये डार स्वरूप हैं, जिनसे हम पत्ते रूपी संसार जुड़े हुए हैं। ये डार को ही काट दिया जाए तो पत्तों तक पोषण पहुंच नहीं पाएगा, ये संसार फल नहीं पाएगा ठीक से। इसीलिए संत रामपाल जी महाराज जो हम जो सोचते हैं कि वे भगवानों को, देवी देवताओं को छुड़ाते हैं, ये बिल्कुल एक गलत एक भ्रांति है। संत रामपाल जी महाराज जी जो हैं इन्हीं देवी देवताओं की ही साधना दे रहे हैं।
सर, जैसे कि आपने बताया कि संत रामपाल जी महाराज इन्हीं देवी देवताओं की साधना दे रहे हैं। संत रामपाल जी महाराज जो भक्ति विधि है वो सही बताते हैं। तो हमारा एक हिंदू समाज है, सनातन समाज है और हमारे ऋषि मुनि रहे हैं, तो क्या वो सही भक्ति विधि उनके पास नहीं थी? संत रामपाल जी महाराज जी के पास कहाँ से आ गई? पहला सवाल। और क्या जो सही भक्ति विधि संत रामपाल जी महाराज बताते हैं वो हमारे वेदों में, गीता में या हॉली बुक्स में अवेलेबल है, या संत रामपाल जी महाराज की अपनी ही कोई विधि है जो उसको सही बताते हैं वो?
पहली बात तो संत रामपाल जी महाराज जी ने जो भी बताया है वो शास्त्रों से प्रमाणित है। और हम जो सोचते हैं कि संत रामपाल जी महाराज जी के पहले ये सब क्यों नहीं आया, जो कबीर साहब हैं वे पूर्ण परमेश्वर हैं, संत रामपाल जी महाराज बताते हैं, और वे चारों युगों में आए। उनकी बातें जो है लोगों को उल्टी लगी, इसीलिए कोई उन उन बातों को जो है स्वीकार नहीं कर पाया। सतयुग में सतसुकृत कह तेरा, त्रेता नाम मुनिंदर मेरा, द्वापर में करुणा मैं कहाया, कलयुग नाम कबीर धराया। कबीर साहब जी की वाणी है। वे चारों युगों में डिफरेंट डिफरेंट नामों से आते हैं और हर युग में अपने ज्ञान का प्रचार करते हैं। संत रामपाल जी महाराज जी जो हैं अभी वर्तमान में कबीर साहब के स्वयं स्वरूप हैं, परमेश्वर के स्वयं स्वरूप हैं, और उनके द्वारा जो ज्ञान दिया जा रहा है, आप यदि मिलान करके देखेंगे, जैसे मैंने कहा था कि मैंने शुरुआत में ही जब भक्ति मार्ग से नहीं जुड़ा था, गीता और वेद से मिलान करके देखा और मैंने पाया कि संत रामपाल जी महाराज जी जो ही बता रहे हैं वो सारे के सारे गीता और वेद से प्रमाणित हैं, श्लोकों से प्रमाणित हैं। तो ये बात आप स्वयं चेक कर सकते हैं, संत रामपाल जी महाराज जी जो ही बता रहे हैं बिल्कुल शास्त्र प्रमाणित हैं।
सर, इसमें दो सवाल है कि जो लोग संत रामपाल जी महाराज का सिर्फ लिटरेचर जानना चाहते हैं या उनको समझना चाहते हैं तो उनके लिए क्या ऑप्शन है, और जो लोग संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेना चाहते हैं उनके लिए क्या ऑप्शन है?
जो श्रद्धालु संत रामपाल जी महाराज जी के लिटरेचर को जानना चाहते हैं कि एक्चुअल में उसमें क्या लिखा है, तो वे या तो सीधे पुस्तकों को ऑर्डर कर सकते हैं ऑनलाइन, Facebook में आपको उनके पोस्ट मिल जाएंगे, या फिर आप जो है संत रामपाल जी महाराज जी के आश्रम के नंबरों पर संपर्क करके, जो कि अभी टीवी चैनल पर नीचे चल रहे होंगे, उन पर संपर्क करके आप पता कर सकते हैं कि पुस्तक किस तरह से ऑर्डर करना है, ऑर्डर भी कर सकते हैं।
और यदि आपको नाम दीक्षा लेना है तो आप जो है इन्हीं नंबरों पर संपर्क करके अपने पास वाले नाम दीक्षा केंद्र का पता पता पूछ सकते हैं, क्योंकि आज के दिन में संत रामपाल जी महाराज जी की कृपा से पूरे देश भर में 500 से भी ज़्यादा नाम दीक्षा केंद्र खुल चुके हैं, जहां पर निःशुल्क नाम दीक्षा दी जा रही है। संत रामपाल जी महाराज जी का सत्संग आज के दिन बहुत सारे चैनलों पर चल रहा है और सभी चैनलों पर जो है विस्तार से संत रामपाल जी महाराज जी वही ज्ञान दे रहे हैं। आप किसी भी चैनल पर संत रामपाल जी महाराज जी के सत्संग देख सकते हैं।
यूसुफ जी, हमारे चैनल पर आकर अपने अनुभव बताने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
आप सुन रहे थे Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के मंगल प्रवचन। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।